नमस्कार मुद्दा देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ रेशुत्यागी ड्रेगन चालबाजी से बाज नहीं आ रहा है आतंकबाद को लेकर चीन अपना नजरिया बदलने को बिलकुल भी तैयार नहीं है वो अपनी हरकतों से बार-बार इसका हिमायती और समर्थक नजर आ रहा है उसने अब मुंबई पर हुए 26-11 हमले में शामिल लशकरे तैबा के आतंकी साजित मीर को वैश्विक आतंकी घोशित करने में अडंगा डाल दिया है अमेरिका ने मीर को ब्लैक लिस्ट यानि की काली सुची में डालने के लिए सैयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशद में प्रस्ताव रखा था और भारत ने इसका समर्थन किया था लेकिन चीन ने बीटो कर दिया अगर मीर वैश्विक आतंकी खोशित हो जाता तो दुनिया भर में उसकी सारी संपत्थी को जब्त कर लिया जाता और उसके सदस्य देशों में उसके आने जाने और इसके साथ ही उसे हत्यार उपलब्ध कराने पर पूरी तरीके से बैन लग जाता यानि की रोक लग जाती पाकिस्तानी आतंकी साजिद मीर वही है जो 26 नमंबर 2008 को मुंबई हमले के दौरान आतंकी अजमल कसाब समेथ अन्य सभी आतंकीों को फोन पर हमले के लिए लगातार उनके संपर्क में रहकर निर्देश दे रहा था जिन्दा पकड़े गए आतंकी कसाब ने साजिद मीर का नाम लिया था मुंबई हमले की साजिश में लशकर का संस्थापक हाफिस साईद वा जकियूर रहमान लखवी भी इस दौरान शामिल थे संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिशद की अलकायदा प्रतीबंध समीती के समक्ष साजिद मीर को वैश्विक आतंकवादी घोशित करने का प्रस्ताव रखा था अमेरिका दौरा लाए गए प्रस्ताव में मीर की संपती जब्त करने यात्रा पर प्रतीबंध लगाने और हत्यारों पर प्रतीबंध लगाने का अहावां किया गया था अमेरिका ने मीर के सिर पर 50 लाग डॉलर का इनाम घोशित कर रखा था 26 ग्यारा हमले के मृतिकों की लिस्ट में 6 अमेरिकी भी थे इसलिए अमेरिका भी साजित मीर को दबोश न चाता है पाकिस्तान ने FTF की ग्रे लिस्ट से बाहर निकलने के लिए मीर को टेरर फंडिंग के केस में 15 साल की सजा सुनाई हाला कि मुंबई पर आतंकी हमले को लेकर पाकिस्तान ने मीर पर अब तक केस दर्ज नहीं किया है साजित मीर भारत के Most Wanted की लिस्ट में शामिल है चीन ने इससे पहले भी आतंकवाद के खिलाफ भारत वे अन्य देशों के प्रस्तावों को पारित करने में अडंगे डाले हैं पिछले महीने उसने जैशे मोहमद के प्रमुक मसुद अजहर के भाई और पाकिस्तान इस्थित आतंकी संगठन के एक वरिष्ट नेता अब्दुल रौफ अजहर को ब्लैकलिस्ट करने के लिए अमेरिका समर्थित प्रस्ताव पर तक्नीकी रोक लगवादी है इससे पहले मसुद अजहर को बैश्विक आतंकी करार देने के प्रस्ताव में भी वो बाधग बना था तो लगातार चीन का जो दोहरा रूख है वो यहाँ पर देखने को मिल रहा है एक मुखोटा कह सकते हैं चीन का जो हमेशा देखने को मिलता है और चीन कहता कुछ है करता कुछ और है और इस विशेपर चर्चा करने के लिए दो खास महमान इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं हमारे साथ जितेंदर ओजह जी हैं जो की पूर्व राजनेक जियो पॉलिटिकल एक्सपर्ट है बहुत स्वागत है सर आपका और इसके साथ ही हमारे दूसरे खास महमान है के समर्थन वाले प्रस्ताव को रोक दिया इसे कैसा देखे जाए जब से दुनिया बनी है तब से कुछ ताकतों ने टेरिरिजम को एक स्ट्रेजिक वेपन के रूप में इस्तेमाल किया चीन में को कोई किन्फूजन नहीं है जूट बोलना चीन की फिडरत में है उसकी साइ कर दिया लेकिन हमेशा से अफगानिस्तान में ड्रग की वो कल्टिबेशन के रहा है और इस तरीके से पंजाद पर अटैक किया गया है तो चीन की जो लाजर एजंडा है वो एजंडा क्या है कि भारत को किसी थी कीमत पे उभरने नहीं देना और हर इंडिरेक्ट तरीके से भारत को परिशान करना और उसमें जो है बो जो पाकिस्तान के संग्रेक्शन में जो आतंकवादी संगठन है उसका वो बड़े आरा इत्मिनान से एक इस्तेमाल भी करना चाहता है और उसका जो रोल है वो पकड़ में नहीं आए भारत को शांती की बात करके बर्गला देना चाहता है कि हम आश्रस हो जाएं और कहते हैं नि आप अश्रस होजए यह बस चींट के जो चेहरा है वो कुछ है दिल नहीं के दिमाग करता है और दिमाग यहां पर कुछ करता है लागतार खुराफााद जो है वो चीन के दिमाग में यहां पर आ रही है डॉक्टर दीपक जी आप से भी समझने की यहां कोशिश करेंगे कि चीन ने जो अरंगा लगाया है 26 ग्यारा हमले की मास्टर माइंड साजिद मीर के ब्लैक लिस्ट होने पर सवाल यही है कि चीन की मन्शा अखिरकार है क्या वो चाहता क्या है अबारी हो कि आपने यह मौकत दिया है आपके सांदार चैनल पर शरीक होने का ओजाए साथ यहां पर है जिनकी जानकारी संकरी मुझे कहीं आदा है प्रयास दरूर करूंगा की इसे सिखो और आप से भी चीन क्या चाहता है तो सारी दुनिया जानती है चीन क्या चाहता है चले आवाज यहां पर डिसकनेक्ट हो गई है इसका जवाब में यहां पर जीतिंद्र जी आपसे चाहूंगी कि आप इस बात को पूरी तरीकिसे करें तो यहां कि चीज程 चाहता है कि टेरिरियुज़्ज़माव इन्डारेक्लिकर और दिनायवल रूप धिसका नहीं नहीं कहा ठीको चाहता है कि पाकिस्टान अपने टेवरिप्रिय। की खेठी रहे और उसके बारस को परिशान करना उनका काम था कि सोवयत और भारस की जो मिच्वता थी प्रकिसी भी कीमत पर सोवयत को काशन कारने के लिए इन्हों ने लाया था, अमरिकान ने और बिटिक्षु से लाया था कि किस तरीज ही उनकी एंगलो रशन रावलरी जिसको अमरिका ने इंहरिट कर लिया तो पाकिस्तान के जो रेजीम है जो सरकार है या मिलिटरी इस्टेब्लिश्मेंट है वो बहुत प्यार है कि वो किसी ने किसी की पिट्टू बन के ही रह सकती है न तो अपने देश के बारे में उसकती है न इस्टानियत के बारे में तो सकती है और वो बिगाओ किस्म की पुट्टू है अगर आप मुझे इजाज़ते कहने का तो तो अब उसे चाइना ने खरे गिया है और चाहता है कि भारत एक बड़ी देश बड़ा देश है उसे भी पुरानी सिविलाइजयशन है और भारत की सिविलाइज़शन जब चाइना में जाती है तक चाइना में थोड़ी बहुत इंसानियत आती है लेकिसे सिविलाइज़शन का मतलब होता है आप तो लोगों की हर्टिया करें तिवलाइज़ेशन का मतलब होता है कि इतना ट्रस्ट आप पॉस्चर करें जिसमें सारी चीज़े आर्ट, कल्चर, साइंस, नॉलेज, हुमनिज़, यह सब कुछ थ्राइब करें फॉस्चर करें तो चाइना कहता तो अपने आपको इस आर्मी है, पाकिस्तानी मिलिटरी स्टैब्लिश्मेंट है, जो करने को तैयार है, तो देखिए, जब भी बात होगी टेरिजम की, तो चाइना चाहेगा कि कोई घ्यूर को तो खतम कर दे, जिन्जियां को तो खतम कर दे, लेकिं जहां उसका इस्तेमाल किया जा सकता है, तो करेगा, आज जो भारत के खिलाब कर रहा है, जरुवत परई तो पाकिस्तान के खिलाब भी करेगा, तीसे कंट्री के खिलाब भी करेगा, तो वो अपने ताकत के नशे में अंधा है, तो चाइना की स्ट्राइजिक साहिकी को हम लोग बहुत अच्छे से समझा है, उम्मीद करते हैं कि हमारी सरकार और दुनिया के सरकारे भी समझें, बिल्कुल और इसको एक लाइन में यहाँ पर कह सकते हैं कि ऐसा कोई सगा नहीं, जिसको चाइना ने ठगा नहीं, जरुरत पड़ेगी तो आने में ऐसे जो देश हैं, जैसे भी आपने पाकिस्तान के यहाँ पर कर रहा है, जबकि चीन भारत की खिलाब जाने का कोई अफसर भी यहाँ पर छोड़ नहीं रहा है, डॉक्टर दीपक, आपको मेरी आवाज आ रही है, क्या, मुझे आपके आवास बिल्कुल आ रही है, सर, आपके, अभी आपने जो सवाल पूशे हो जाए, सबसे उनकी जानकारी इस मामने में मुझे से कहीं ज्यादा है, मैं उनसे सीखता हूँ और आप से सीखना चाहते हूँ, अबारी हूँ क्या आपने बावका दिया है, आपने का चीन चाहता क्या, यह सवाल आपने पूचा और इसमें कोई डाउट है, नी, सवाल इसका जवाल दे दिया है, लेकिन अगर आप चाहें तो आप भी इसका जवाब दे सकते हैं, चीन डरता है भारत से, जलता है भारत से, एक जंगल में दो शेर नहीं रहते, यह इस्या का जंगल है, और यहां पर सबसे बड़ा शेर आ कि अपने लोगों को नहीं बताएंगे, कोई भी ऑटोक्रसी होती है, इसको बड़े ध्यान से सुनिय में जो कहेंगे जा रहा हूं, क्योंकि मैंने कई ऐसे देशों में काम किया है, सर्विस की है, जो ऑटोक्रेटिक का देश है, वहाँ पोर उनको दो आपाजे उठानी हम सारी दुणिया को साहरों को चाहिए कि पिंघ पॉंख शे लोग साहते है तूम प्र शाहते हैं, यह करेंगे, को करेंगे, यह करेंगे, यह दुदुनिया को चाहरों कि चीन टेर्रिस्म से दफ लेड़ है, चिंजियांग जानती है, उसका इन्ट्रेस्त टाम आएं, इम ग्रीक माइथालोजी ये एक्सप्रेशन सुना उसका सबसे कमजोर इससा उसकी जिसम का उस शिंजियांग है चिंद के लिए टेरिस्ट अटक हो चुके हैं तो पिर सबसे पहले उसके साथ कालिवान को बुलाया के बाइचा तरना है करो बस मुझे बश्चों मत अना यह तब चलेगा वो डरता है टेरिरिस्ट से कुछ कर नहीं पाता है जहां तब भारत का सवाल है कुछ था जै कुछ भी कर दो चाहे तो इसकी परमेनेंट मुंबर्शिप में उसको या चुकले सब्लाइस को मैं इसको मैं उनों वालों पर किस कर के भार्ष ना राजने होगा लेकिन जब हमाचा मारा उसको जाती है कि समरकन में पी-म साथी की पिंग-पॉंग से उसको बहुता है चाइना की समस्या जी इगो और अपने से कैसे काभू पाए वो सब्सक्ता है कि अगर मैं पाकिस्ता पारी जो आतंकी है उसको प्लूंगा और कौंगा रहे में चोटे बेटे म जो भी है मुझ पर हम करेंगे लिए यह तो हिलिए क्लिंटर ने बहुत है अलोगे ना घर में सिर्फ पड़ोशी को नहीं जासे कि आप बहुत अच्छे से समझा रहे हैं बहुत अच्छे से जानकारी आपर दे रहे हैं लेकिन बीच-बीच में आपकी जावाज है वो भी आपर ब्रेक हो रही है एक तरफ रूस आई आर सी मतलब इंडिया रशिया चाइना गडबंधन की वकालत कर रहा है जबकि चीन भारत के खिलाफ जाने का कोई अफसर छोड़ नहीं रहा है इसको भी समझेंगे आप से कि चीन की जो सोच है उसका एफ़लोश बराबर में के महतला है कि यह की है कि पढ़ामसी में औरा साप भाइव हैं वरिट्छ भाइट के लोग नो कुछ और हैं करते कुछ हैं लेकि फिर भी इसकी आज जूट है दुनिया में पिछले पचाल साथ सालों में एक विश्वास का माहौल पैदा हुआ है कुछ नव रूस नौंस बने हुए हैं चाइना ने क्या काम किया है कि पश्चिम की कमजूरी का फायदा उठाके वो तरक्क क्या करते हैं लोगों को उसकी बात माननी चाहिए तो वह हमारी मित्सा जो चाहता है और दिक्ते हैं और उसके पीछे पीछे जाएं जो किसम्हों नहीं है हम उसे कहीं बहुत नहीं हैं हम में बहुत सारी कमियाह धिकते आ हैं और वो यह नहीं ठाटा है कि अगर हम बड़ी ताकत है तो धूस्टे का ध्यान भी रखेंगे हम दूस्ट्रे को जितना चाहए कम जोर करेंगे एतना कम जोर कर देंगे कि दूसरे कभी भी अपने पईरू पे खाड़े नहोंता है और यही वज़ा है कि चाइना में कॉंटिनिटली रहने के बाद भी आप देखें कि 19 सेंचुरी में कितनी तरिदृता आ गए थी, क्योंकि तरिदृता सोच में है, तो यह सी चिंपिंग की सोच की तरिदृता है, मैं कहूंगा, खास्तर कि इतने संपनता आने के बाद भी वो सिविलाइज नहीं हुए, अपने आपको सिविलाइजेशन जरूर कहते हैं, तो हमारी भी गलती है कि देखिए, हम इसमें किसी से एक्पेक्ट नहीं करें कि वो करेंगे, उनकी बार बार साफ है, लेकर हर बार हमारे लोग गलती करते हैं, डॉक्टर दीपक आपने गाने की लाइन सुनी होगी, कि एक चहरे पर कई चहरे लगा लेते हैं लोग, और मुझे लगता है, यह जो लाइने हैं, चीन के लिए बिलकुल सटीक बैठती हैं, उसी के लिए शायद लिखी गई है, लेकर आप उसका असली चहरा सबके सामने आच चुका है, वो आपने आपको ब बड़ी अच्छी बात है, अगर तलाक हो जाए, दूसरी बार करते हो, तो तो दैजिस देट्राइम्फ और एक्सपीरियस, तीसरी बार करते हो, वो तो बेवा कुफी है, तो यह चीन बार-बार-बार करता जाता है, वो यह गल्तियां, आप यह जो पंदरा से बीस मिलियन वीगुर है, मुस्लमान वीगुर, जो जिंजांग में रहते हैं, वो हान चाइनीज से नफरत करते हैं, एक और देश है हमारे पस्चिन की तरफ, मुझा सब क्या नाम है, उसको किस्तान कहते हैं, उसको, पक, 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 पकितान, शमा की जिगा, जी, अब वहां पर आप दे लोगों को पैसे देता है, आप लोग जाके शारी करिए, वीगुर ओरतों के साथ, अब बच्चे पैदा करिए, वहान हो जाएंगे, लेकिन वीगुर जो हैं, मुस्लिम हैं, और सब अच्छे लोगों की तरफ, धरा धर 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 बच्चे पैदा करते हैं, पिंक पॉंग इस फाङिसे नहीं है फाइनैंशली खतम होचगा है पुलिटिकली खतम होचका है चो किसी ने उसको भाव नहीं दिया और हमारे साथ बढ़ी दोस्ती करने की कोषिक्ता है हम भी भाव जबता है अफ़गानस्तान का दोस्ती करता है कि शायद ये लोग जो टेरिरिस इनके दामाद हैं पाकितान में तो है वो किसी का क्या था साजिद्मीर और यह वो दामाद है या उनके brother-in-law है या father-in-law है deuxième जोबी कुछ है, उन सब के साथ सोचते हैं, अगर मैं दोस्ती कर लूँगा, यह कुछ पर हमला नहीं करेंगे, है मेरे चाचा, तु क्या सोचता है, आगर तु रिक्न साथ दोस्ती करेंगा, यह अभारी होंगे, ग्रेटफूल होंगे, तुन्हे वो प्रिंसिपल सुना हैं, स्वार्दनबग का इंटरनाशनल रिलेशन्स में कोई ग्रैटीटूड नहीं होगी जिस दिन समय आया यह तेरे कुछ दबा की तमाचा मारें यह कैसे समझाए कोई चीनियों को दिमाग तो उन्होंने परमिनिस्ट वाजी को बेच दिया बिल्कुल सही आपने कहा कि जिस दिन समय आया तो चीन जो है वो पाकिस्तान को भी नहीं छोड़ेगा ओजा जी चीन संयुक्त राश्ट्र संग में 27 सदस्य है और वो अपने विशेशादिकार का प्योग हमेशा भारत के लिए एक हत्यार की तरह करता आया है झाया जिसे चीन का एज़न्ड़ा का है जÁसे हांंच जिस स्विप्रमेसी की बात कर 組क्र कर ला हूँ प्रॉपीलेशन लौफ करणी है वो दो तिहाई जमीन जो है दूसरों के लिए रखी है उसने और लोगों का मानना है कि जैसे जैसे भारत एक तपिता के रूप में या एक ज्यास्ट के रूप में सधियों की मैं बात कर रहा हूं कि थोड़ा थोड़ा हम लोग बिखरना शुरू होते हैं तभी से चीन जो है म कामबोडिया में जाके देखें जहां पर सुर्य का मंदिर है या स्ट्री विजय किंग्डम इंडोनेशिया की बात करें तो हो सकता है नसे के हिसाफ से लोग हम से थोड़े अलग हो लेकिन जब हम मजबूत भरत मजबूत होता है तो तो तमाम लोग मजबूत हुए हैं तो क्पमी हमारी है कि हम एक थबिखता की रुपने जिब कमजर होते गए तो ये गवार जाहिल लोगों की थबिखता है जो किसी को भी सब चलने वाले जनूरो को मारके ख़ाँ जया जिन envelope नहीं है ये और ममलूग मंगलूग ये लोग मिल के इनोंगो पूरे च्चित्र को प्रवाजियों को करेंगे इनको जो करना है करने दीजिए देखिए भै के बगर फ्रेम नहीं होता जो तुलसी दास ने भी खाए कि शट के साथ शट ही करना पड़ेगा उसके साथ आप संगीत बजाए म्यूजिक बजाए सोचे कि वो सुधर जाए तो सुधर नहीं सकता है औ वही मंगोल और यह धोके धरी वाले हमारे लोग जो है जो पाकिस्तान में है वो है तो हमारे लोग जो हमें धोका जेके चले गए हैं और कण्वर्ट हो गए हैं तो यह लोग इनको फ़ारत का मजबूत होना बहुत जरूरी है और इनके साथ हमें कोई भी उमीद नहीं रख कि जो अपने मन से भैबीत नहीं बस वही निडर है तो निडर होकर भारत को आगे बढ़ना पड़ेगा और चीन के खिलाफ जो है वो एक जुट होना पड़ेगा अब तमाम देशों को भी यहां पर डॉक्टर दीपक मुंबई हमले के दौरान 175 लोगों की जान चरी गई मीर क क्युक्त आज हम यहां पर बात कर रहे हैं साजित मीर को लेकर तो साजित मीर सैट्लाइट फोन के माध्यम से हमलों में शामिल आतंक वादियों को ऑप्रेट कर रहा था फिर भी चीन उसे बचा रहा है डिप्लोमेसी तो समझ में आती है सर यहां पर लेकिन चीन की मानवता भी मर गई है क्या अभी बात किया आप सिविलाइजेशन जानी सिविलाइजेशन की तो बड़ा अच्छा एडिया होगा अगर उनमें क स्कॉलर है अरे किसको बेफ़कू बना रहे हैं अपने आपको या दुसी दुनिया को बेफ़कू बनाने की कोशिश करते हैं यह चीज एक समझ लेनी चाहिए मुझे मालूम नहीं कब जी इनके पास समझ आएगी शाइज जब टाइवान के बारे में कुछ हो रहा है या नह इसने दाइने हाथ की पाँच उंगलियों में गिन लूँगा कौन से देश चीन को सपोर्ट करेंगे पाकिस्तान भी नहीं करेगा और वो क्या नाम है उसका जो बड़ा आजीब सा न्यूक्रे मिसाल मिसाल ठेकता रहता है नॉर्थ कोरिया वो भी नहीं करेगा क्योंकि सब लोग जानते हैं कि अब ये चेरा आप देखा रहें ये मीज साब का है ना चेरा इसका बड़ा ध्यान से ने कुछ आइनीज ब्लड होगा इसके अंदर या वीगर ब्लड होगा या मॉंगल ब्लड होगा इसके अंदर इसलिए बस उसको प्रोटेक्ट कर रहें कौन हैं ये क्या समझते हैं दुनिया को मेरा तो ये विचार है कि पूरी दुनिया अच्छी तरह से समझ गई है कि हम भरोसा नहीं कर सकते इनके उपर और जब भरोसा खतम हो जाता है तो उस समय किसी भी देश का आइसोलेशन और उसका फाइनल कोलाप्स आलंब हो जाता है बिल्कुल सही आपने यहाँ पर कहा भरोसा नहीं किया जा सकता क्योंकि भरोसा भी उसी पर किया जाता है जो भरोसे के लायक होता है बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ चर्चा में जुड़ने के लिए डॉक्टर दीपक वोरा और जितेंदर ओजह जी आप दोनों का तो आतंक वाद को लेकर चीन अपना नजरिया बदलने को बिल्कुल तयार नहीं है और वो अपनी हरकतों से बार-बार इसका हिमायती और समर्थक नजर आ रहा है उसने अब मुंबई पर हुए 26-11 हमले में शामिल लशकरे तैबा कि आतंकी साजित मीर को वैश्विक आतंकी खोशित करने में अडंगा डाल दिया है अमरीका ने मीर को काली सूची यारे की ब्लैक लिस्ट में डालने के लिए संयूक्त राष्ट सुरक्षा परिशद में प्रस्ताव रखा था और भारत ने इसका समर्थन किया था लेकिन चीन ने वीटो कर दिया इसी के साथ